राम राम किसान भाइयों, स्वागत है आपका Farmer Express किसान एक्सप्रेस इस हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम जो जानकारी लेने वाले वो मिर्च की फसल के बारे में, मतलब मिर्च की खेती के बारे में है। मतलब मिर्च की जब हम प्लांटेशन करते हैं उसके बाद जो अंतराल में मिर्च को ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट की वो ग्रोथ प्रमोटर का कार्य कैसे हो सके, उसके लिए मिर्च में जो npk रहता है 12 61 00, ये खाद देने से हमारे मिर्च में कैसे फायदे हो सकेंगे, इससे हमारा मिर्च में कैसा डेवलपमेंट ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा, इसका प्रति एकड़ का प्रमाण कितना होगा, इसकी हम स्प्रेइंग भी ले सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो जो भी Farmer Express किसान एक्सप्रेस इस हमारे यूट्यूब चैनल पे किसान भाई नए हैं, जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल ऑल पर रखने की कोशिश कीजिए ताकि आने वाले हर एक दिन में आपकी और हमारी मुलाकात होती रहे और मिर्च की फसल के बारे में, मिर्च की खेती के बारे में मैं आपसे जानकारी शेयर करता रहूं। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में मिर्च में जो npk रहता है 12 61 00, इसके फायदे कैसे हो सकते हैं, इसका एकड़ का प्रमाण कितना होगा, तो पहले जान लीजिए कि ये जो npk है 12 61 00, इसमें कौन सा घटक है। तो ध्यान दीजिए, बारह टक्के इसमें नाइट्रोजन मिलेगा अपने को और इकसठ टक्के अपने को फास्फोरस है, तो ये घटक मिलेगा। इससे क्या होगा, जो नत्र है और जो फास्फोरस है इसकी कमतरता ये मिर्च के पौधों में भर देगा और उससे क्या होगा कि मिर्च का जो ब्रांचेस है ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप हो सकेगा और मिर्च के जो पत्तियां है वो हरी भरी अपने को दिखने लगेगी। तो किसान भाइयों, ये 12 61 00 इसका प्रति एकड़ का प्रमाण मिर्च में छोड़ने का कितना है, तो देख लीजिए। अगर आपने मिर्च की खेती ड्रिप पे की हो, मल्चिंग पेपर पे की हो, तो उसके लिए हमको पाँच किलो प्रति एकड़ ये ड्रिप से देना पड़ेगा, या फिर पानी में की है तो पानी से भी देना पड़ेगा। और इसका जो स्प्रेइंग है ये भी हम कर सकते हैं क्या, तो हाँ, अगर अपने को नैनो में ये fertilizer मिल गया तो इसकी स्प्रेइंग हम कर सकते हैं। प्रति पंप, हमारे जो पास बैटरी पंप है इसके लिए हमको 50 ग्राम इसके हिसाब से प्रति पंप लेने का है और उसमें छिड़कावे तो वो करना चाहिए। तो किसान भाइयों, मिर्च में जबरदस्त जोमदार जो डेवलपमेंट होने के लिए 12 61 00 इस खाद का कैसे इस्तेमाल होगा और इससे फायदे कैसे हो सकेंगे, ये आपको जानकारी अपनी अच्छी लगी हो। अभी तक Farmer Express किसान एक्सप्रेस इस हमारे यूट्यूब चैनल पर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑल पर रखने की कोशिश कीजिए और ये जानकारी जो मिर्च की खेती करते हैं किसान भाई उनके पास शेयर कीजिए, उनके व्हाट्सएप नंबर पे भेज दीजिए और अपने चैनल को डेली विजिट करते रहिए। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।